दोस्तों, न्यूजीलैंड को तीन सौ अट्ठावन रन बनाने थे, लेकिन इसके बाद साउथ अफ्रीका ने पूरी तरह धोखे रख दिया। जी हां दोस्तों, वर्ल्ड कप का बत्तीसवां मैच न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका की टीम के बीच pune के मैदान पर खेला जा चुका है और इस मैच की शुरुआत न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी से करी थी, लेकिन उनका ये फैसला बेहद ही खराब साबित हुआ, क्योंकि दोस्तों इस मैच में साउथ अफ्रीका के बल्लेबाजों ने एक के बाद एक दो शतक जड़े थे, जहां पहले क्विंटन डिकॉक और टेम्पा बवुमा ने साउथ अफ्रीका की शुरुआत ठीक-ठाक अंदाज में करवा दी थी, लेकिन 38 रन के स्कोर पर ट्रेंट बोल्ट ने कप्तान बवुमा को आउट कर दिया था और वो 24 रन बनाकर आउट हुए थे, जहां उनके आउट होने के बाद बैटिंग करने वैन डूसन उतरे थे और इसके बाद डिकॉक के साथ उन्होंने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी, जहां इन दोनों की शानदार बैटिंग के आगे न्यूजीलैंड की पूरी हवा निकल चुकी थी, क्योंकि इन दोनों बल्लेबाजों ने पूरे 200 रनों की पार्टनरशिप करी थी और क्विंटन डिकॉक ने इस वर्ल्ड कप का अपना चौथा शतक भी मार दिया था। तो वैन डूसन ने भी कमाल का प्रदर्शन करते हुए अपने शतक के नजदीक पहुंच गए थे, लेकिन इसी बीच 238 रन के स्कोर पर टीम सऊदी ने डिकॉक को आउट कर दिया और दोस्तों डिकॉक 114 रनों की शानदार पारी खेलकर आउट हुए थे, जहां उनके आउट होते ही डेविड मिलर बल्लेबाजी करने उतरे और मिलर ने भी इस मैच में कमाल का प्रदर्शन करा, जहां इसके बाद इन दोनों बल्लेबाजों ने साउथ अफ्रीका का स्कोर 300 रन के पार पहुंचा दिया था और इसी बीच वैन डूसन ने अपना शतक भी पूरा कर डाला था, तो मिलर ने भी तब तक अपने 50 रन पूरे कर डाले थे। लेकिन 316 रन के स्कोर पर टीम सऊदी ने वैन डूसन को क्लीन बोल्ड मार दिया और डूसन 133 रनों की बेहतरीन पारी खेलकर आउट हुए थे, जहां इसके बाद तीन सौ इक्यावन रन के स्कोर पर डेविड मिलर को जेमी निशम ने आउट कर दिया और मिलर 30 गेंदों में तिरपन रन बनाकर आउट हुए। तो इस मैच में क्लासन 15 रन बनाकर not out रहे थे, तो माकरन ने भी 6 रन बनाए। जहां इस मैच में न्यूजीलैंड की तरफ से टीम सऊदी को 2 विकेट हाथ लगी थी। अब दोस्तों ये मुकाबला जीतने के लिए न्यूजीलैंड को तीन सौ अट्ठावन रन बनाने थे, लेकिन जब वो टारगेट का पीछा करने उतरी तो फिर 8 रन के स्कोर पर ही मार्को येंसन ने डेविन कॉनवे को आउट कर दिया था और वो केवल 2 रन बनाकर आउट हुए थे। लेकिन एक तरफ will young इस मैच में शानदार बैटिंग कर रहे थे, लेकिन साउथ अफ्रीका की गेंदबाजी भी काफी कमाल की हो रही थी और इसी वजह से उनके एक के बाद एक विकेटें गिरे जा रहे थे। जहां इसके बाद रचिन रविंद्रा भी मार्को येंसन की गेंद पर केवल 9 रन बनाकर आउट हुए, तो इसके बाद will young भी 33 रन बनाकर आउट हुए थे। तो इसके बाद कप्तान टॉम लेथम को रबाडा ने आउट करा और वो 4 रन बनाकर आउट हुए। तो इसके बाद 90 रन के स्कोर पर केशव महाराज ने ड्रायल मिचेल को आउट कर दिया और ड्रायल मिचेल 24 रन बनाकर आउट हुए थे। और दोस्तों न्यूजीलैंड के 5 विकेट ही 90 रन के स्कोर पर गिर चुके थे।
और इसके बाद केशव महाराज ने कमाल की गेंदबाजी करते हुए सेंटनर को क्लीन बोल्ड मार दिया। तो इसके बाद मार्को यंसन ने टीम सऊदी को भी आउट कर दिया था। तो इसके बाद केशव महाराज ने 110 रन के स्कोर पर जिमी निशम को भी आउट कर दिया। और दोस्तों न्यूजीलैंड के आठ विकेट 110 रन के स्कोर पर गिर चुके थे। और इसके बाद साउथ अफ्रीका की टीम ने इस मुकाबले में एक काफी बड़ी जीत दर्ज करी, जिस वजह से वो पॉइंट्स टेबल में सबसे ऊपर पहुंच चुकी है और भारत की टीम एक बार फिर से दूसरे नंबर पर पहुंच चुकी है। लेकिन कल भारत का मुकाबला श्रीलंका से है और वो मुकाबला भारत जीत जाता है तो फिर भारत फिर दोबारा पॉइंट्स टेबल में सबसे ऊपर पहुंच जाएगा।